आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं नवनीत चौबे। पहले एक अपील, कोरोना संक्रमण को देखते हुए आपसे अपील है कि लापरवाही ना बरतें और इन आसान उपायों का पालन कर सुरक्षित रहें। मास्क लगाएँ, दो गज की सुरक्षित दूरी बनाए रखें, बार बार हाथ धोएँ और साफ़ सफ़ाई रखें और टीका लगवाएँ। लोगों को कोविड से संबंधित जानकारी देने और उनके मार्गदर्शन के लिए राष्ट्रीय हेल्पलाइन कार्यरत है। इसका नंबर है शून्य एक एक दो तीन नौ सात आठ शून्य चार छह और एक शून्य सात पाँच। अब मुख्य समाचार। प्रदेश के विकास को फिर से गति देने और कोरोना की तीसरी लहर की आशंका को समाप्त करने के लिए राज्य मंत्रिमंडल के सदस्यों ने किया विचार विमर्श। सुप्रीम कोर्ट के justice doctor D Y Chandrachud ने ई सॉफ्टवेयर को वर्चुअली लोकार्पित किया और प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने कहा कि देश में वनों को बढ़ाने और भूमि की उपजाऊ क्षमता बढ़ाने के लिए किए जा रहे हैं व्यापक उपाय। अब समाचार विस्तार से। कोरोना से उत्पन्न हुई स्थिति से प्रदेश को फिर से विकास की राह पर ले जाने के लिए और रोज़गार, शिक्षा और स्वास्थ्य की दिशा में तेज़ी से काम करने के उद्देश्य से कल सीहोर ज़िले के इछावर में राज्य कैबिनेट के सदस्यों की अनौपचारिक बैठक हुई। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की अध्यक्षता में हुई इस बैठक में प्रदेश सरकार की आय, कृषि एवं उद्योग और रोज़गार के अवसर बढ़ाने पर विचार किया गया। बैठक में उपस्थित राज्य मंत्रिमंडल के मंत्रियों ने अपने सुझाव दिए। इन सुझावों के आधार पर प्रदेश की भविष्य की रूपरेखा तैयार की जाएगी। बैठक में मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि कोरोना की तीसरी लहर की आशंका को निरस्त करने के लिए स्वास्थ्य सेवाओं की आधारभूत संरचनाओं को बढ़ाने पर ध्यान दिया जाए। साथ ही कोरोना से प्रभावित हुई प्रदेश की अर्थव्यवस्था को फिर से गति देने के लिए आवश्यक उपाय किए जाएँ। बैठक में वित्त मंत्री जगदीश देवड़ा ने कहा कि कोरोना काल में प्रदेश में राजस्व में कमी आई, लेकिन आवश्यक खर्चों को कम नहीं किया गया। राजस्व एवं परिवहन मंत्री गोविंद सिंह राजपूत ने कहा कि राजस्व वृद्धि के प्रयास किए जाएँगे, साथ ही इस बात का ध्यान रखा जाएगा कि जनता पर अतिरिक्त भार नहीं आए। चिकित्सा शिक्षा मंत्री विश्वास सारंग ने कहा कि राज्य सरकार ने कोरोना पर लगभग संपूर्ण नियंत्रण प्राप्त किया है। उन्होंने बताया कि आगामी एक, दो एवं तीन जुलाई को कोरोना टीकाकरण का महाअभियान चलाया जाएगा। बैठक में बताया गया कि एक से तीन जुलाई के बीच वैक्सीनेशन का महाअभियान चलाया जाएगा। सूक्ष्म, लघु एवं मध्यम उद्यम, विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्री ओम प्रकाश सकलेचा ने कहा, आत्मनिर्भर मध्य प्रदेश की कार्ययोजना पर तेज़ी से अमल किया जाएगा।
इस विचार मंथन में मध्य प्रदेश के विकास, जन कल्याणकारी योजनाएँ आदि कई विषयों पर चर्चा की गई। तकनीकी शिक्षा, खेल एवं युवा कल्याण मंत्री श्रीमती यशोधरा राजे सिंधिया ने कहा कि मंथन में युवाओं को रोज़गार दिलाने के संबंध में विस्तृत चर्चा हुई। बैठक में उच्च शिक्षा मंत्री मोहन यादव ने जानकारी दी कि 50 से अधिक महाविद्यालयों में भवन निर्माण का कार्य प्रारंभ करने के साथ ही रोज़गार मूलक कोर्स भी शुरू किए जा रहे हैं। स्कूल शिक्षा, स्वतंत्र प्रभार एवं सामान्य प्रशासन राज्य मंत्री इंदर सिंह परमार ने बताया कि आगामी वर्ष में हम प्रथम चरण में सर्व सुविधायुक्त 350 स्कूल जिला एवं विकास खंड स्तर पर शुरू करेंगे। इन स्कूलों में बच्चों को लाने ले जाने की भी व्यवस्था की जाएगी। भारत के सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश एवं chairman e committee justice doctor D Y Chandrachud ने कल मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय के लिए secure wifi project, national service and tracking of electronic processes for district judiciary तथा integration of CIS software with land records का वर्चुअल शुभारंभ किया। इस अवसर पर सुप्रीम कोर्ट के justice doctor D Y Chandrachud ने अपने वर्चुअल संबोधन में कहा कि integration of CIS software with land records और national service and tracking of electronic process for district judiciary से न्यायालयीन प्रक्रिया में सहूलियत मिलेगी। सॉफ्टवेयर के ई उद्घाटन के अवसर पर उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश श्री मोहम्मद रफीक सहित देश के अन्य उच्च न्यायालयों के न्यायाधीशगण महाधिवक्ता श्री पुरुषेंद्र कौरव वर्चुअली जुड़े थे। आईटी प्रोजेक्ट के ई उद्घाटन के अवसर पर उच्च न्यायालय मध्य प्रदेश के न्यायाधीश एवं chairman computer and e court committee justice Rohit Arya ने स्वागत भाषण दिया, जबकि उच्च न्यायालय के न्यायाधीश member computer and e court committee justice Shri Atul Sreedharan ने आभार प्रदर्शन किया। इसके पूर्व पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन के माध्यम से सॉफ्टवेयर की खूबियों एवं उपयोगिता पर सार गर्भित प्रस्तुतिकरण दिया गया। ई उद्घाटन के अवसर पर bar council of Madhya Pradesh, high court bar association, high court advocates bar association, senior advocate council of Jabalpur के पदाधिकारी भी वर्चुअली जुड़े थे। अब समाचारों में वक्त है एक ब्रेक का।
कोविड 19 से बचाव और सुरक्षित रहने के तीन उपाय। मास्क लगाएँ, दो गज दूरी है जरूरी, सुरक्षित दूरी रखें, हाथ और मुँह साफ रखें।
ब्रेक के बाद समाचारों में एक बार फिर आपका स्वागत है। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने कहा है कि भारत में पिछले दस वर्ष के दौरान 30 लाख हेक्टेयर से अधिक वन क्षेत्र की बढ़ोतरी हुई है। उन्होंने कहा कि इससे देश का वन क्षेत्र बढ़कर कुल क्षेत्रफल का लगभग एक चौथाई हो गया है। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI मरुस्थलीकरण, भूमि की उर्वरा शक्ति कम होने और सूखे पर संयुक्त राष्ट्र उच्च स्तरीय संवाद को वर्चुअली संबोधित कर रहे थे। उन्होंने कहा कि भारत भूमि की उपजाऊ शक्ति बनाए रखने की राष्ट्रीय प्रतिबद्धता हासिल करने की दिशा में कार्यरत है।
श्री मोदी मरुस्थलीकरण की समस्या से निपटने की संयुक्त राष्ट्र संधि में शामिल देशों के सम्मेलन के चौदहवें सत्र के अध्यक्ष के रूप में उद्घाटन खंड को संबोधित कर रहे थे। श्री मोदी ने भूक्षरण और उपजाऊ शक्ति कम होने की रोकथाम के लिए भारत द्वारा किए गए उपायों का उल्लेख किया। उन्होंने कहा कि भूमि जीवन और आजीविका का बुनियादी स्तंभ है। विश्व का दो तिहाई हिस्सा ज़मीन की गुणवत्ता में कमी की समस्या से जूझ रहा है। यदि इसकी रोकथाम नहीं की गई तो इससे जीवन की सुरक्षा और पूरी सामाजिक आर्थिक व्यवस्था को खतरा है। श्री मोदी ने कहा कि विभिन्न गतिविधियों से भूमि को हुए नुकसान को दूर करना और इसकी प्राकृतिक गुणवत्ता बहाल करना पूरे मानव समाज की सामूहिक ज़िम्मेदारी है। संचालक सामाजिक न्याय एवं निशक्तजन कल्याण श्री स्वतंत्र कुमार सिंह ने 26 जून अंतर्राष्ट्रीय नशा निवारण दिवस पर सभी कलेक्टरों को केवल दृश्य श्रव्य के माध्यम से ही ऑनलाइन कार्यक्रम करने के निर्देश दिए हैं। कलेक्टरों से कहा गया है कि इस दिन मादक द्रव्य पदार्थों के सेवन से मनुष्य जीवन पर होने वाले दुष्प्रभावों पर केंद्रित विषय पर तात्कालिक भाषण प्रतियोगिता वेबकास्ट के माध्यम से आयोजित करें। प्रतियोगिता में छात्र छात्राओं के अलावा समाज के प्रत्येक वर्ग का भी प्रतिनिधित्व हो। इस संबंध में स्थानीय स्वयंसेवी संस्थाओं का भी सहयोग लिया जा सकता है। गौरतलब है कि हर साल 26 जून को नशीले पदार्थों के दुरुपयोग और अवैध व्यापार के विरुद्ध जन जागृति के लिए अंतर्राष्ट्रीय नशा निवारण दिवस मनाया जाता है। आयकर दाताओं को www.incometax.gov.in पर फॉर्म 15 सीए या 15 सीबी भरने के दौरान आ रही परेशानियों के बीच सरकार ने यह निर्णय लिया है कि अब यह फॉर्म मैनुअल प्रारूप में 30 जून तक आधिकारिक वितरकों के पास जमा करवाए जा सकते हैं। वित्त मंत्रालय ने एक बयान के अनुसार नई ई फाइलिंग पोर्टल पर इन प्रपत्रों को अपलोड करने की सुविधा बाद में उपलब्ध की जाएगी, जिससे आयकरदाताओं को दस्तावेज़ पहचान संख्या मुहैया कराई जा सके। आयकर अधिनियम उन्नीस सौ इकसठ के तहत फॉर्म 15 सीए या 15 सीबी को ऑनलाइन भरने की ज़रूरत है। देश में अब तक 25 करोड़ सत्तासी लाख से अधिक कोविड टीके लगाए जा चुके हैं। स्वास्थ्य मंत्रालय ने बताया कि कल 18 से 44 वर्ष आयु वर्ग के 20 लाख निन्यानवे हज़ार से अधिक लोगों को टीके की पहली डोज और एक लाख सोलह हज़ार से अधिक लोगों को वैक्सीन की दूसरी डोज लगाई गई। विश्व का सबसे बड़ा टीकाकरण अभियान भारत में इस वर्ष 16 जनवरी को शुरू किया गया था। बुलेटिन के अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। प्रदेश के विकास को फिर से गति देने और कोरोना की तीसरी लहर की आशंका को समाप्त करने के लिए राज्य मंत्रिमंडल के सदस्यों ने किया विचार विमर्श। सुप्रीम कोर्ट के justice doctor D Y Chandrachud ने ई सॉफ्टवेयर को वर्चुअली लोकार्पित किया और प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने कहा, देश में वनों को बढ़ाने और भूमि की उपजाऊ क्षमता बढ़ाने के लिए किए जा रहे हैं व्यापक उपाय। इस बुलेटिन के अंत में एक अपील, हमेशा ध्यान रखें, मास्क और दो गज की दूरी, हाथ धोना भी है ज़रूरी। नमस्कार।